हेलो किसान मित्रों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं लेकर आया हूं फिर से एक जबरदस्त वीडियो। जी हाँ, आज मैं आपको एक आम के बगीचे में लेकर आया हूं। जी हाँ, देखिए यह एक आम का बगीचा है जो आपको दिख रहा होगा। मैं आज आपको बतलाऊंगा कि आखिरकार अगर आप मालदह का पेड़ लगा रहे हैं, कलकतिया का पेड़ लगा रहे हैं, इस तरह का अगर आप पेड़ लगा रहे हैं तो आपको आमों के बीच की दूरी वास्तव में क्या होनी चाहिए, वह लगा लगाया पेड़ के माध्यम से यहाँ मैं आपको दिखलाने की यह कोशिश कर रहा हूँ। जी हाँ, तो देखिए यह जो बौने किस्म के पेड़ नहीं होते हैं, मूल रूप से जो उस दो पेड़ों के बीच की दूरी होनी चाहिए मूल रूप से 22 फीट, कम से कम 22 फीट, एक तरफ 22 फीट लीजिए तो दूसरे तरफ आप 18 फीट कम से कम लेना होगा। तो देखिए यहाँ जो आप देख रहे होंगे एक पेड़ और दूसरे पेड़ के बीच की दूरी आपको यहाँ स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ये जो दूरी है यहाँ आप दिख रहे हैं, यह आपका 22 फीट की दूरी है। और ये जो देखिए आपको एक मिनट कैमरा को घुमा करके देखिए, यह जो आप दूसरे एक दूसरे पेड़ की गैप को जो देख पा रहे होंगे, ये जो आप एक पेड़ के बाद दूसरे पेड़, फिर दूसरे पेड़ के बाद उससे आगे, ये जो आपको दिख रहा है ये आपको मूल रूप से लगभग 18 फीट की दूरी पर है। तो 18 फीट और यहाँ पर आपको लगभग 22 फीट की दूरी पर। देखिए नजदीक लगाने से क्या नुकसान है इस बागान में आपको स्पष्ट रूप से दिख रहा होगा। अगर आप पेड़ों को नजदीक लगाते हैं तो देखिए जब इतने दूरी पे लगाने के बाद देखिए एक टहनी और दूसरी टहनी के बीच देखिए दूरी कितने बचे हुए हैं, बहुत ही कम दूरी बचा है। अगर आप नज़दीक लगाते हैं तो आपका फल सही तरीके से नहीं हो पाएगा। और यह जो मालदह, कलकतिया ये सब जो लगाया जाता है मूल रूप से फल के दृष्टिकोण से लगाया जाता है। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि कितनी दूरी होनी चाहिए। तो आपको स्पष्ट है कि आम जब भी लगाएं याद रखें कि दूरी बना करके लगाएं। हाँ, अगर आप बौने किस्म के पेड़ लगाते हैं तो कम दूरी में आपको ज्यादा फायदा दे करके जाएगा। ये जो आप देख पा रहे होंगे किसान यहाँ रह करके और तब बगीचे की देखभाल करते हैं। अब आप चूंकि यह जो मौसम है, यह जो समय में आपको बना रहे हैं, इसमें फल लगा हुआ था, इसमें अच्छे खासे फल थे, देख सकते हैं फल का ये जो आपको डाली वगैरह दिख रहा होगा, इसमें फल लगे हुए थे, लेकिन इसको तोड़ा गया है, तोड़ लिया गया है। ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं। ये देखिए आप इसके अलावा आपको यहाँ ये चीज दिख रहा होगा। साथ ही साथ अगर आप आम का बगान लगाना चाहते हैं और मूल रूप से कलकतिया और मालदा का लगाना चाहते हैं तो याद रखें उसकी दूरी एक तरफ कम से कम 18 फीट दें तो दूसरी तरफ 22 फीट से कम बिल्कुल ही ना दें। आप देख पा रहे होंगे किसान मित्रों ने कितना दूरी पर यह दिया है। ऊपर आपको मैं वृक्ष के टहनी आदि भी दिखला देता हूं, जो कि देखिए कितना सही तरीके से इस बाग का ख्याल रखा गया है। इसी तरह से आपको भी अपने बगीचे का ख्याल रखना है। तो आपको दिखलाते हैं कि आखिरकार यह जो चारों बगल, यह जो चारों बगल लगाए हैं, अपना जो इनका बगान है, देखिए बगान के चारों बगल यह गड्ढा खून, गड्ढा की खुदाई करके और तो फिर उसकी भरपाई किया गया है, मिट्टी को जमा किया गया है। और पेड़ देखिए एक के बाद एक, एक के बाद एक लगाने से क्या होता है कि किसी भी प्रकार का जानवर आदि जो है वह प्रवेश भी नहीं करेगा और पेड़ों की सुरक्षा भी हो सकेगी। और साथ ही साथ कुछ जो है लकड़ी आदि के लिए पेड़ जो है वो तैयार हो सकते हैं। तो यह आप देख रहे होंगे, आप महोगनी का, सागवान का, देखिए यह जो आप देख रहे होंगे, ये जो बड़े बड़े पत्ते, एक मिनट, हाँ देखिए ये ये जो बड़े बड़े पत्ते आपको दिख रहे होंगे, वास्तव में ये सागवान के हैं, ये लकड़ी के लिए ही है, इसमें ये फलदायक पेड़ नहीं है। ये जो आपको मूल रूप से यहाँ दिख रहा होगा ये वास्तव में वही है, बीच में एक लग, लग गया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि आम के बगीचे का ख्याल आपको कैसे रखना है, आम के बगीचे को कैसे लगाना है, तो कितने दूरी पे लगाना है वो आप देख पा रहे होंगे। यहाँ स्पष्ट रूप से आपको इस बगीचे में दूरी दिख रहा होगा, क्योंकि एक एक से यहाँ देखिए रो में अगर देखेंगे तो मूल रूप से यहाँ आपको दिख रहा होगा एक ये पेड़ हुआ और दूसरा आपको ये पेड़ हुआ, दोनों पेड़ों के बीच की दूरी आपको 18 फीट है, जबकि एक ये पेड़ हुआ और दूसरा मूल रूप से ये पेड़ हुआ। तो ये जो आपको दिख रहा है दो पेड़ों की दूरी मूल रूप से वह जो है आपको 22 से 25 फीट लेनी होती है। तो यह आपका हो गया कलकतिया, मालदा, बम्बई, लंगड़ा, इस तरह के आमों के लिए जो है इस तरह करना है। बौने किस्म के पेड़ के लिए आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो आपको आम्रपाली पेड़ आदि के बारे में मिल जाएगा। आम्रपाली ले लें, चाहे उस तरह के जो भी पेड़ आप लेना चाहें, मलिका आदि, तो वो सब बौने किस्म के पेड़ हैं जो आपको इसमें काफ़ी मदद करेगा। मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।